नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सोनल रिछारिया, Gynaecologist जबलपुर से। आज आपके लिए लाए हैं वो आसन, वो वीडियो जो बहुत मोस्ट अवेटेड था, Post delivery क्या एक्सरसाइजेस करें। आज मैं सब आपको करके दिखाऊंगी। इसमें सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट एक्सरसाइज है आपके इंस्फिंक्टर को टाइट करने वाली एक्सरसाइज, यानी ऐसी जगह जो एनल इंस्फिंक्टर और यूरेथ्रल स्फिंक्टर होते हैं, यानी हमारी मलमूत्र की जगह जो Delivery के दौरान, pregnancy के दौरान ढीली पड़ जाती है, उन्हें टाइट करने के लिए क्या एक्सरसाइज की जाए। इसे हम दिखा नहीं सकते, इसे मैं आपको समझा सकती हूँ। इन्हें कीगल एक्सरसाइज कहते हैं इंग्लिश में और हिंदी में मूल बंध आसन कहते आसन कहते हैं। मूल बंध आसन वो होता है जिसमें हम दोनों स्फिंक्टर को टाइट करते हुए गहरी सांस लेते हैं और दोनों स्फिंक्टर्स को टाइट करते हैं, यानी योनि द्वार को अपनी तरफ अंदर की तरफ खींचते हैं। जैसे ही आप सांस लेंगे उसको अंदर की तरफ खींचेंगे, दस तक की गिनती ले गिनेंगे, फिर धीरे धीरे छोड़ देंगे, फिर खींचेंगे, फिर दस तक की गिनती गिनेंगे, फिर छोड़ देंगे। इससे आपके जो बंद हैं वो टाइट होते हैं, जिससे आपको बाद में यूरिनरी लीकेज या फिर फीकल लीकेज की समस्या नहीं होती। ये करना Delivery के उपरांत बहुत ज़रूरी होता है। तो आप सभी आसन जो हम बताएंगे उस दौरान सांस की प्रक्रिया के साथ मूल बंध अवश्य लगाएंगे। अब हम चलते हैं दूसरे आसन की तरफ। दूसरा आसन जो हम आपको बताना चाह रहे हैं है, सबसे पहले इस वज्रासन प्रोसीजर में बैठना है। वज्रासन क्या होता है? जिसमें हम अपने घुटनों के बल बैठते हैं, जिसमें हमारी दोनों बट्स जो रहते हैं वो एड़ियों के ऊपर लगे रहते हैं। ऐसी स्थिति में ये फ़ायदा रहता है कि आपका पाचन अच्छा होता है, आपकी सारी थाई मसल स्ट्रेंथन होती हैं और आपकी स्पाइन की मसल स्ट्रेंथन होती है। Delivery के बाद दो समस्या सबसे ज़्यादा रहती है, आपका बट्स और थाई एरिया बढ़ जाता है और आपका पेट बढ़ जाता है। हमारे आज के सभी आसन इन दो चीज़ों पे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करेंगे। और एक जो सबसे बड़ी समस्या होती है कि हमारा कमर दर्द होने लगा। अधिकतर महिलाएं बोलती हैं सिजेरियन के बाद जहां इंजेक्शन लगा था वहां कमर दर्द होने लगा। सच्चाई में वो इंजेक्शन इस चीज़ के लिए ज़िम्मेदार नहीं होता। इस चीज़ के लिए ज़िम्मेदार होता है आपका कैल्शियम नहीं खाना, दूसरा आपका एक्सरसाइज नहीं करना। तो आज आप एक्सरसाइज देखें और ज़रूर करें। धन्यवाद।